Hello everyone, welcome back to the channel. Hope आप सब अच्छे हैं। आज मैं आप सबसे मेरे सिक्स टू नाइन ओ क्लॉक का जो रूटीन है वो शेयर करना चाहती हूँ। और उसके पहले सबको हैप्पी गणेश चतुर्थी। इस साल हम लोग पूजा नहीं कर सकते हैं घर पे, लेकिन हम लोग टेंपल जाएंगे वीकेंड में और आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे वीडियो। तो मॉर्निंग को उठ के सबसे पहले मैं एक ग्लास पानी पीती हूँ एंड मुझे थायराइड है तो मुझे खाली पेट थायराइड का दवाई लेना पड़ता है। फिर रात में जितने भी बर्तन होते हैं वो मैं धो के रख देती हूँ और सुबह उठ के फिर उसको अपने अपने जगह में रख देती हूँ। आजकल डिश वॉशर हम लोग कम ही यूज़ करते हैं क्योंकि उसमें काफ़ी मुझे झमेला लगता है और ऐसे भी हम इंडियंस को हाथ से धोने में ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आजकल मैक्सिमम बर्तन मैं हाथ से ही धो के रख देती हूँ। और सारे बर्तन अपनी जगह में होते हैं तो थोड़े काम करने में भी आसान हो जाता है और जगह थोड़ा खाली रहता है, इसीलिए उसको अपने अपनी जगह में रखना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है सुबह सुबह, नहीं तो बहुत ज़्यादा मेसी लगता है किचन। और उसके बाद मैं मिष्टी के स्कूल में जो ब्रेकफास्ट के लिए रेडी करती हूँ टिफ़िन बॉक्स उसका, तो कभी-कभी उसके स्कूल में तो नहीं देना पड़ता टिफ़िन, जिस दिन भी चिकन रहता है, लेकिन जिस दिन भी कुछ और रहता है तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ही उसको बना के दूँ। तो मैंने ब्रेड उसके लिए निकाले और ब्रोकली उसको अच्छा लगता है खाना। और हम लोग अपने लिए जो अंडा हम लोग एग वाइट्स खाते हैं वो बॉयल कर करने के लिए रख दी हूँ। उसके बाद मैं ये आलमंड्स है, आलमंड्स रात में ही भिगो के रख देती हूँ एंड सुबह उठ के दवाई लेने के बाद ये खाती हूँ। तो क्योंकि ये मैं एक्चुअली एक डाइट फॉलो करती हूँ, तो वो हेल्दीफाई मी के थ्रू मैं डाइट फॉलो करती हूँ। तो उसमें ऐसा ही है कि पहले आपको सुबह उठ के एक गिलास पानी पीना है, देन थोड़े ड्राई फ्रूट्स में ये जो बादाम है वो खाना है, यानी एक फ्रूट्स खाने हैं। तो फ्रूट में मैं एक बनाना, पूरा एक होल बनाना खाती हूँ। तो सारा को मैं आज एक आलू और पनीर का सैंडविच बना के दूंगी। तो उसके लिए मैंने एक आलू रख दिए थे माइक्रोवेव में बॉयल होने के लिए। तो उसके बाद मैं उसका जो ब्रोकली है उसको बॉयल होने के लिए थोड़ा सा बॉयल कर लूँगी, थोड़ा हल्का सा, एंड फिर सैंडविच का स्टफिंग बना लूँगी।
बहुत बच्चा लोगों को ब्रोकली पसंद नहीं है, बट पता नहीं सारा को ब्रोकली बहुत अच्छा लगता है, तो मैं उसको हल्का सा बॉयल करके हल्का तेल में सौटे करके नमक डाल के उसको दे देती हूँ, बहुत अच्छे से खाती है। तो यहाँ पे फिर मैंने स्टफिंग रेडी कर लिया था। स्टफिंग में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं डाला, खाली एक आलू और थोड़ा सा पनीर डाल दिया था एंड थोड़ा गाजर मैंने ग्रेट करके डाल दिया था, थोड़ा धनिया पत्ता एंड मसाले में मैंने थोड़ा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और नमक बस और गरम मसाला यही यूज़ करके उसका स्टफिंग बना ली थी। बहुत ज़्यादा मसाला नहीं यूज़ करती हूँ क्योंकि वो तीखा नहीं पसंद करती है। तो ये सब करके फिर मैंने उसका सैंडविच बना लिया था और अवन को भी मैंने सेट करके रख दिया था। तो हाँ इजी हो जाता है क्योंकि अवन आपके पास है तो आप आराम से इसमें सैंडविच या टोस्ट जो भी है बना सकते हैं। लेकिन अगर वो नहीं भी है तो भी ये आप लोग आराम से इसको तवे में सेक के भी इसका टोस्ट बना ले सकते हैं। तो इधर मेरा ब्रोकली भी बॉयल हो गया तो उसको मैं निकाल के रख दी और फिर सैंडविच के लिए जो भी बाकी मसाले हैं अच्छे से मिला के फिर मैं सैंडविच का तैयारी कर लूँगी। सैंडविच के लिए मैंने ब्राउन ब्रेड यूज़ किया है। यूजुअली हम लोग ब्राउन ब्रेड ही खाते हैं या जो भी बोले होल व्हीट ब्रेड खाते हैं। तो उसमें मैंने थोड़ा दोनों ब्रेड के साइड में सॉस थोड़ा सा लगा दिया हल्का हल्का एंड उसको स्प्रेड करके फिर उसमें स्टफिंग डाल के अच्छे से उसको दोनों साइड से सैंडविच की तरह बना के फिर उसमें थोड़ा दोनों साइड बटर लगा दी थी और फिर उसका टोस्ट बन गया था। ब्रेड के साथ साथ मैं सारा को थोड़ा फ्रूट्स भी देती हूँ क्योंकि यहाँ पे स्कूल में प्रेफर करते हैं आप fruits and grains and vegetable सब मिक्स करके टिफ़िन बनाएं। तो उसका टिफ़िन भी रेडी कर दी हूँ मैं। उसमें थोड़ा स्ट्रॉबेरी, थोड़ा ग्रेप्स और ये ब्रोकली को मैंने थोड़ा सौटे कर लिया और जो सैंडविच था उसको मैंने अच्छे से काट के उसको दे दिया। फिर हम लोगों का नाश्ते का भी मैं तैयारी कर ली। हम लोग नाश्ते में खाए थे सेमिया, तो उसको जो सेमिया है उसको मैंने अच्छे से थोड़ा सा पहले रोस्ट कर लिया। बाज़ार में रोस्टेड भी मिलता है बट मैं नहीं लेती हूँ क्योंकि अगर कभी-कभी कुछ और बनाना पड़ता है जिसमें रोस्ट नहीं करना होता है तो फिर दिक्कत हो जाता है, तो मैं घर ही में रोस्ट कर लेती हूँ। तो उसी बीच में फिर राजेश उठ गए थे तो उनको भी मैंने फ्रूट्स दे दिया और सारा का जो लंच बॉक्स है उसको भी मैं उसके जो लंच बॉक्स का जो बैग है उसमें मैं पैक कर दे रही हूँ।
तो यूजुअली हम लोग कोशिश करते हैं कि सुबह जल्दी उठ के ये सब काम कर लेने के लिए सारा उठने से पहले, ताकि वो उठने के बाद काफ़ी टाइम हमारे पास रहे। उसी बीच में फिर मैं नहाने चली गई और राजेश अपना एक्सरसाइज कर रहे थे। और मैं आजकल अपना एक्सरसाइज मॉर्निंग टाइम नहीं कर पाती, उतना टाइम नहीं मिलता है, तो मैं आफ्टरनून में वो कर लेती हूँ। तो फ्रूट्स एंड नट्स खाने के बाद, एक्सरसाइज करने के बाद, आज ट्यूसडे है तो राजेश बॉयल्ड एग नहीं खा सकते हैं, तो उनके लिए मैं, क्योंकि कोई ना कोई प्रोटीन हम लोगों को लेना होता है, तो उनके लिए मैं दूध गर्म कर दे रही हूँ। एंड उनका दूध होने के बाद फिर मैं सारा के लिए भी थोड़ा दूध बॉयल कर रही हूँ। उसी बीच में फिर मैंने अंडा भी छील लिया और अपने लिए अंडे रख लिए और वो मैं फिर बाद में खा खा ली थी। फिर सारा भी रेडी होके आ गई थी, नहा के वो रेडी हो गई थी। अभी तक ड्रेस नहीं पहनी है तो मैंने उसको पहले उसका सीरियल्स दे दिया, तो उसको सीरियल्स अच्छा लगता है खाना, तो दूध के साथ सीरियल्स वो खा के स्कूल जाती है। एंड उसके बाद मैंने उसको रेडी कर दिया स्कूल के लिए, ड्रेस पहना के और थोड़ा बाल अच्छे से बना दिया। इस टाइम पे कुछ कुछ वो बोल रही थी कि उसके स्कूल में क्या होता है नहीं होता है, कौन कौन से फ्रेंड्स बने हैं, और बोल रही थी कि कोई फ्रेंड्स है जिसके साथ वो खेलती है, तो ये सब बातें मैं कर लेती हूँ। और उसका बैग भी मैंने पैक कर दिया। फिर मैं भी रेडी होके जो भी नाश्ते के लिए चाहिए था वो सब काट ली थी और वेजिटेबल्स में मैंने थोड़े से मटर और गाजर और ऑनियन एंड करी पत्ता वगैरह ये सब डाल के फिर मैंने जो सेमिया है वो जाने से पहले ही बना लिया था, क्योंकि फिर आने के बाद काफ़ी लेट हो जाता, तो मैं नाश्ता बना के ही सारा को स्कूल हम लोग छोड़ने गए थे। ये सेमिया उपमा साउथ इंडिया में बहुत फेमस है। ये मैंने वहाँ पे जाके ये सीखा है। काफ़ी अच्छा लगता है ये खाने में। और मैं जब ऑफिस में काम करती थी तब मैं ये बहुत खाती थी, तो फिर मैं घर ही में ये बनाना सीख ली ताकि मैं इसको मिस ना करूँ। तो यहाँ पे भी आके मैं ये सब कभी-कभी बनाती हूँ। हम लोग साउथ इंडियन हम लोगों को ब्रेकफास्ट करना अच्छा लगता है। तो इधर सेमिया भी बन के रेडी हो गया। फिर हम लोग निकल गए थे सारा को लेके, और वो जब भी स्कूल जाती है बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहती है स्कूल जाने के लिए, उसको बहुत जल्दी होता है जाने का।
तो जैसे कि आप लोगों को पता है अब हमारी कार आ गई है, तो हम लोग उसको आ, कार से ही छोड़ने जाते हैं और हम लोग दिखाएंगे आपको कि वो जहाँ यहाँ पे क्या सिस्टम है कार से छोड़ने का। तो यहाँ क्या होता है, आपको एकदम स्कूल के सामने ही छोड़ना पड़ता है और आप कार से नहीं उतर सकते। जो टीचर खड़े हैं वही लोग बच्चा लोगों को कार से निकाल के ले जाते हैं। उसके बाद हम लोग फिर घर के लिए निकल गए एंड घर आते के साथ ही फिर मैंने अब हम लोगों के लिए जो ब्रेकफास्ट था वो निकाल के हम लोग खा लिए। ब्रेकफास्ट करके थोड़ा देर मैं टीवी देख ली थी। उसके बाद मैं लंच का प्रिपरेशन के लिए आ गई। तो लंच में मैंने बनाया था बैंगन फ्राई और थोड़ा दाल बनाई थी एंड पनीर भुर्जी शाम के लिए बनाई थी। मैं शाम का भी सब्ज़ी बना लेती हूँ क्योंकि सारा आने के बाद फिर उतना टाइम नहीं मिलता है उसके साथ बैठने का, पढ़ाने का या खेलने के लिए, तो मैं शाम का भी बना ही लेती हूँ। और मैंने चावल बनाया था हम लोगों के लिए। बैंगन बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया था, बस हल्दी और नमक डाल के मैंने रख दिया था और उसको बाद में मैंने फ्राई कर लिया था। इधर दाल भी मैंने रेडी कर लिया था, तो मसूर दाल बना रही थी, उसमें हल्दी और नमक डाल के अच्छे से प्रेशर कुक कर ली थी दाल को। एंड फिर एक साइड में मैंने दाल का तड़का लगाने के लिए कढ़ाई और एक साइड में बैंगन फ्राई कर ली। दाल में बस थोड़ा सा प्याज और सूखी लाल मिर्च का तड़का लगा दी थी एंड दाल एंड बैंगन रेडी हो गया था। उसके बाद एक साइड में मैंने चावल और पनीर भुर्जी का प्रिपरेशन कर लिया। जो भी मेरे वीडियोस पहले से देख रहे हैं उनको भी तक पता चल गया होगा कि पनीर भुर्जी मैं बहुत ज़्यादा बनाया करती हूँ, क्योंकि हम लोग मैं एक रूटीन फॉलो करती हूँ, एक मील प्लान फॉलो करती हूँ, उसमें प्रोटीन लेना पड़ता है, तो मैं पनीर और चिकन ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। फिर लगभग साढ़े ग्यारह बजे हम लोग थोड़ा फ्रूट्स खा लेते हैं। आज बस हम लोग राजेश को मैंने थोड़े एप्पल्स काट के दे दिए थे और मैं और ये रेड ग्रेप्स थे यही खा रही थी। तो मिड मॉर्निंग स्नैक में हम कुछ फ्रूट्स ले लेते हैं। फिर मुझे काफ़ी नींद आ रही थी तो मैं थोड़ा सा जाके हाफ एन आवर के लिए सो गई थी एंड उठ के फिर लंच के लिए थोड़ा सलाद काट ली थी। तो ये भी एक आ, मतलब मील में जो प्लान है वो बोला जाता है कि आपको सब तरीके का फाइबर एंड प्रोटीन, कार्ब ये सब मिक्स करके खाना चाहिए। तो हम लोगों को फाइबर मिलता है सलाद से, इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं सुबह शाम सलाद खाने का।
Lunch हम लोग कोशिश करते हैं कि साथ ही में करें, क्योंकि लंच टाइम में ही थोड़ा बहुत बात करने का टाइम मिलता है, नहीं तो दिन भर राजेश बिज़ी रहते हैं काम में, फिर जब तक शाम होता है फिर सारा आ जाती है एंड फिर उसको भी टाइम देना होता है और फिर हम लोगों के पास उतना टाइम नहीं मिलता है, तो इस टाइम पे हम लोग साथ में बैठते हैं ताकि और थोड़ा कुछ कुछ बात भी कर ले उस समय। खाना खाने के बाद फिर राजेश गए थे सारा को लाने और मैं अपना आफ्टरनून एक्सरसाइज कर ले रही थी, क्योंकि मुझे मॉर्निंग में अब टाइम नहीं मिलता है जैसा कि मैंने पहले बोला था। एंड सारा फिर आ गई और वो बहुत एक्साइटेड थी आज, क्योंकि उसको स्कूल में उसके मैम ने कुछ दिया था और आज मैं नहीं गई थी तो वो मुझे दिखाने के लिए दूर से ही दिखाने के लिए आ रही थी।
मिष्टू क्या मिला है?
तो फिर मैंने उसको पूछा क्या मिला है, तो ये बोली कि मैम ने दिया है उसको कुछ तो था खिलौना।
दिखाओ। मिष्टू को ही मिला है ना?
सारा स्कूल से आने के बाद मैं कपड़ा मशीन में डालती हूँ, क्योंकि बहुत सारे कपड़े होते हैं उसके जो स्कूल से आती है गंदे हो जाते हैं, तो जो भी मेरे दिन के भी कपड़े होते हैं वो एक ही साथ में डालती हूँ ताकि बार बार मशीन चलाना ना पड़े, क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रिक बिल भी बहुत ज़्यादा आता है। तो उसके कपड़े कुछ स्कूल के कपड़े काफ़ी गंदे हो गए थे, तो मैंने शाम को वो सब डाल दिया। शाम को उसको फिर थोड़ा कपकेक, मिनी कपकेक खाना था तो उसको मैंने दे दिया। एंड हम लोग भी अपने लिए थोड़ा ड्राई फ्रूट निकाल लिए। हम लोग ड्राई फ्रूट्स खाते हैं इस टाइम पे। और अभी स्कूल में हम लोगों को लिंक भेजा गया है यूट्यूब से, इन लोगों को कुछ कुछ दिखाया जाता है, ए बी सी लेटर जो है सिखाया जाता है इसी तरीके से। तो हम लोगों को बोला जाता है घर में भी आप ऐसे ही प्रैक्टिस कराइए तो उन लोगों को इंटरेस्ट आएगा। तो सारा भी काफ़ी एंजॉय करके ये सब देखती है, उसको काफ़ी मज़ा आता है। आ, तो आप लोग भी देख सकते हैं वो कितना एंजॉय कर रही है।
School में उसको जो सैंडविच मैंने दिया था वो तो खाई नहीं पूरा, तो वो बोली शाम को आके मुझे सैंडविच चाहिए, तो मैंने बस हल्का सा कुकुम्बर और सॉस लगा के उसको सैंडविच बना दिया। शाम को फिर राजेश और सारा थोड़ा पार्क चले गए थे। डेली राजेश सारा को पार्क में ले जाते हैं क्योंकि वो सब एक्टिविटी भी ज़रूरी होता है और सारा को भी पसंद है पार्क जाना। तो जब तक वो लोग पार्क में गए थे मैं थोड़ा सा इधर सारा के लिए ऑमलेट बना रही थी। उसको काफ़ी अच्छा लगता है दाल के चावल के साथ दाल और ऑमलेट पसंद करती है। तो वो बनाने के बाद फिर मैं आ, हम लोगों के डिनर का भी तैयारी करने लगी। रात में हम लोग दोनों ही रोटी खाते हैं तो ज़्यादा बनाना नहीं पड़ता है क्योंकि मैं बस एक ही रोटी खाती हूँ, मेरे प्लान में एक ही रोटी है और राजेश के लिए तीन या चार रोटी बनाना पड़ता है। तो फिर मैंने रोटी बना लिया और वो लोग भी आ चुके थे। तो ऑलमोस्ट सेवन थर्टी को हम लोग कोशिश करते हैं कि डिनर कर ले क्योंकि फिर हम लोगों को उस हिसाब से सोना पड़ता है और नेक्स्ट डे सारा का स्कूल रहता है। तो हम लोग काफ़ी जल्दी कोशिश करते हैं कि डिनर कर ले ताकि नेक्स्ट डे सारा को उठने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। एंड आजकल सारा को एक एक्टिविटी भी मिला हुआ है स्कूल से कि उसको रीडिंग करना है डेली एटलीस्ट टेन मिनट्स या ट्वेंटी मिनट्स। तो एवरी मंथ अभी उन लोगों को एक शीट दिया जाता है जिसमें वो लोग कितना देर रीडिंग करते हैं उसके बेसिस में अगर वो लोग पूरा शीट कंप्लीट करते हैं तो वो लोगों को मंथ एंड में स्कूल से एक वेंडिंग मशीन से एक बुक फ्री में मिलेगा। तो इसलिए उसको खाना खिलाने के बाद रीडिंग भी करना पड़ता है। इधर हम लोगों का डिनर भी रेडी हो गया था। थोड़ा मैंने सुबह का जो बैंगन था वो था, पनीर भुर्जी एंड सलाद ले लिया और राजेश के लिए दाल और पनीर भुर्जी, वो बैंगन पसंद नहीं करते हैं तो उनके लिए सलाद, दाल और पनीर भुर्जी था। तो उसकी सारा को भी मैं साथ ही में खिला दी थी, मैं भी उसके साथ ही खाना खा लेती हूँ। खाना खाने के बाद जो भी थोड़े मोड़े बर्तन होते हैं वो मैं साफ़ कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा बर्तन जमा नहीं होता है क्योंकि दिन भर के बर्तन साफ़ होता रहता है। तो बस ये सब जो भी थोड़े मोड़े बर्तन थे साफ़ करके बस अब मैं किचन को क्लीन करके और देख सकते हैं आप लोग के नाइन ओ क्लॉक हो गया है। तो अब मैं जो आलमंड सुबह खाती हूँ बस <clears throat> उसको भिगाना है। एंड then सारा को मुझे हाफ एन आवर कुछ मिलता है टाइम, तो उसके बीच में उसको एक स्टोरी रीड करती हूँ।
अगर आप लोगों को मेरा ये सिक्स टू नाइन का रूटीन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। एंड जो भी अभी तक चैनल में नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारे हमको बहुत मोटिवेट करता है। And take care, bye bye, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।